दोस्तो इस वीडियो में हम देखें गे यह पावर बैंक, जो कि है बेस्ट पावर बैंक इन इंडिया अंडर रूपीज 500, 500 के अंडर बेस्ट पावर बैंक इन इंडिया तो आए कि इस प्रदुक्ट को डिटेल में देखते हैं दोस्तों यह पावर बैंक है MI की तरफ से जो की है 10500 mh की यहां आप देख सकते हैं 10500 mh और यह कुछ इस तरह का दिखता है यहां आपको एक बटन मिलता है जिससे आप बैटरी लेबल देख सकते हैं और यहां से आप फोन को या किसी डिवाइस को चार्ड कर सकते हैं और यहा से आप बैटरी का लेवल देख सकते हैं कि यह पावर बैंक कितना परसेंट चार्ड है या नहीं है और इसके साथ आपको मिलता है यह पावर बैंक और यह एक केबल इस केबल से आप इस पावर बैंक को चार्ड कर सकते हैं कुछ इस तरह से देखिए यह चार्ड हो रहा है किसी दूसरी डिवाइस को इस तरह से चार्ज कर सकते हैं कुछ इस तरह से आप किसी भी डिवाइस को चार्ज कर सकते हैं चाहे वो फोन हो या कोई दूसरा डिवाइस हो अगर आप चाहें कि एक साथ आप इस पावर बैंक को भी चार्ज करें और किसी दूसरे डिवाइस को भी इस power bank की मदब से charge करें तो ऐसा नहीं होगा आपको एक बार में या तो ये power bank charge करना hoगा या इस power bank से किसी दूसरे device को चार्ज करना होगा एक बार में आप एक ही काम कर सकते हैं दोस्तों जैसा की मैंने बचाया ये 10,400 mAh का power bank है तो इसे full charge होने में तकरीबन 5 घंटे लगते हैं और एक बार full charge होने पर आप 3000 mAh या 37,000 mAh के करीब 3 ऐसे phone इस power bank से charge कर सकते हैं और इस power bank के price की बात करूँ तो ये 500 से नीचे ही है आपको अलग-अलग online websites पे अलग-अलग price मिलेगा लेकिन 500 के अंदर ही इसका price आपको मिलेगा दोस्तो इस power bank के performance की बार करूँ तो मैं इसे कई महीनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ और आभी तक मुझे कोई दिक्कत नहीं आई है आप जब ये power bank खरीदें तो सिरफ ये ध्यान रखें कि वो power bank original MI की तरफ से हो ना कि कोई duplicate दोस्तो अगर आप ये power bank खरीना चाहते हैं तो नीचे description में लिंक है आप वहाँ क्लिक करके इसे खरीच सकते हैं असर करता हूँ आपको ये power bank और ये video पसंद आया होगा अगर ये video पसंद आया तो इसे like और share करें और मेरी चैनल को subscribe परना ना भूले नमस्कार जैहिन